नमस्कार दोस्तों, आप सभी का jyotish urja में बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे education line की। palmistry में किस प्रकार से ये देखा जा सकता है कि बच्चे जो हैं वो अच्छे तरीके से पढ़ाई करेंगे, हायर स्टडीज़ में वो एडमिशन ले सकते हैं, हायर स्टडीज़ वो कर सकते हैं। इस तरह के बहुत सारे प्रश्न जो हैं वो पेरेंट्स पूछते हैं कि वो किस प्रकार से जान सकते हैं कि उनका बच्चा जो है वो अच्छे तरीके से पढ़ाई कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। तो आज की वीडियो में मैं यही बताने की कोशिश करूँगी। आज की वीडियो में मैं ये सारा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करने की कोशिश करूँगी। अगर आप इसे पूरा देखते हैं तो मुझे उम्मीद है कि आपको काफ़ी कुछ समझ में आ जाएगा कि आप अपने बच्चे के हाथ से देखकर ही ये जज कर पाएंगे कि वो किस प्रकार की एजुकेशन ले सकता है। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। जब हम किसी भी व्यक्ति का हाथ देखते हैं तो सबसे पहले जो बात आती है वो आती है हाथ की शेप की। तो चलिए हाथ की शेप से शुरू करके मैं आपको एग्जैक्टली ये समझाने की कोशिश करती हूँ कि किस प्रकार हम एजुकेशन को डिफ़ाइन कर सकते हैं। बहुत सारे तरीके हैं इस चीज़ को देखने के लिए, बहुत सारी लाइंस ऐसी होती हैं जो एजुकेशन के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, देखी जाती हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले जो है वो हाथ की शेप अगर स्क्वायर होती है, अगर स्क्वायरिश हैंड है तो ऐसा जो बच्चा होता है वो बहुत हार्ड वर्किंग होता है। तो ऐसे में हम ये कह सकते हैं कि हाँ, ये बच्चा जो है वो आगे एजुकेशन लेने के लिए मेहनत कर सकता है, हार्डवर्क कर सकता है, अपने आप से वो मेहनत करेगा तो उसको सफलता ज़रूर मिलेगी। क्योंकि देखा जाता है कि कई बार पेरेंट्स इस बात से परेशान रहते हैं कि बच्चा जो है वो हार्डवर्क नहीं करता, उसे सब समझ में आता है परंतु फिर भी वो हार्डवर्क नहीं करता। तो ऐसे में अगर आप देखें कि उसके हाथ की जो शेप है वो स्क्वायर हैंड है तो वो ज़रूर मेहनत कर सकता है। अगर आपका बच्चा फिर भी मेहनत नहीं कर रहा है तो उसे हल्की सी अगर आप काउंसलिंग देंगे तो बच्चा जो है वो फिर से उसी ट्रैक पर आ जाएगा। आगे है माउंट्स की बात। माउंट्स जो होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी भी चीज़ को देखने के लिए। जब हम palmistry की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल माउंट्स का होता है। अगर माउंट्स बहुत अच्छे होते हैं तो वो हमें हर तरह से सुख देते हैं, हर तरह से हमें फेम मिलता है, हर तरह से हमें जो है प्रसिद्धि मिलती है। तो यहाँ पर एजुकेशन के लिए जो माउंट्स देखे जाते हैं वो चार माउंट्स हैं। पहला है सूर्य का पर्वत, दूसरा है बृहस्पति का पर्वत, तीसरा है बुध का पर्वत और चौथा है चंद्रमा का पर्वत। यहाँ पर मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगी कि अगर ये पर्वत बिल्कुल अच्छे तरीके से डेवलप हैं, इनके ऊपर कोई भी बैड मार्किंग नहीं है, कोई भी बुरे साइन नहीं बने हुए हैं और हाथ की बाकी रेखाएं भी अच्छी हैं, तो बच्चा जो है वो बहुत अच्छे से एजुकेशन ले सकता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ से हम ये जज कर सकते हैं कि आपका जो बच्चा है वो एक एवरेज एजुकेशन बड़े ही आराम से ले सकता है और आपको उसमें कोई ज़्यादा परेशानी लेने की ज़रूरत नहीं है। परंतु जब हम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बच्चों की बात करते हैं कि ऐसे कौन से चिन्ह हैं जो एक बच्चे को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बना देते हैं, उसका दिमाग इतना ज़्यादा चलता है, कि वो हर क्लास में फ़र्स्ट आता है, हर क्लास में वो टॉप करता है। कई बच्चे बहुत कम पढ़ते हैं, बहुत कम हार्डवर्क करते हैं, फिर भी वो बहुत आगे निकल जाते हैं। तो ऐसे कौन से साइंस हैं, ऐसे कौन से सिंबल्स हैं, आज मैं आपको यह ये भी बताऊंगी कि किस प्रकार से आप देख सकते हैं कि आपका बच्चा एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एजुकेशन ले सकता है, हायर एजुकेशन ले सकता है। यहाँ पर मैं आपको कुछ सिंबल्स बताऊंगी जिसको देखकर आप जज कर सकते हैं कि आपका बच्चा जो है वो टॉप कर सकता है, हार्डवर्क कर सकता है, बहुत अच्छी एजुकेशन ले सकता है। चलिए पहले सिंबल की बात करते हैं। पहला हमारा सिंबल है चंद्रमा के पर्वत पर बनने वाला फिश का साइन। जब चंद्रमा के पर्वत पर फिश का साइन बनता है या स्टार का साइन बनता है, दोनों ही ये साइन ऐसे साइन हैं, अगर ये चंद्रमा के पर्वत के ऊपर बनते हैं तो ये मन को बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल करते हैं और चंद्रमा की फंक्शनिंग को बहुत बढ़ा देते हैं। चंद्रमा मन का कारक माना जाता है। ऐसे बच्चे जिनके चंद्रमा के ऊपर इस तरह के साइन बनते हैं वो कभी ना कभी अपने जीवन में तरक्की ज़रूर करते हैं। उनका मन जो है वो ठहरा हुआ होता है, वो अपने मन पर कंट्रोल कर सकते हैं, उनका मन इधर उधर भटकता नहीं है, इमेजिनेशंस में नहीं भटकता, वो रियलिटी को फेस करते हैं और ऐसे बच्चे आगे ज़रूर बढ़ते हैं। इसके साथ साथ आपको ये देखना बहुत ज़रूरी है कि चंद्रमा के ऊपर अगर ये साइन बनता है तो इसके साथ कोई बैड मार्किंग ना हो, कोई बैड साइन ना बना हुआ हो, जैसे कोई ग्रिल का साइन ना हो या कोई इस प्रकार का साइन ना हो जो जिसे हम क्रॉस कहते हैं। तो क्रॉस अगर बहुत सारे होंगे या ग्रिल बना हुआ होगा तो ये चंद्रमा की फंक्शनिंग को कम कर देगा और जो अच्छे साइन है उसके इफेक्ट भी ख़त्म हो जाएंगे। तो यहाँ पर ये बात आपको ज़रूर ध्यान में रखनी है। एक तो आपको ये देखना बहुत ज़रूरी है कि जैसे आप चंद्रमा के पर्वत को यहाँ देख रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ कि चंद्रमा का पर्वत जो है वो अच्छे तरीके से डेवलप हो, अच्छे तरीके से बना हुआ हो, उस पर कोई बैड मार्किंग ना हो, उस पर फिश का साइन अगर बना हुआ होता है या स्टार का साइन बना हुआ होता है तो ये चंद्रमा जो है आपके बच्चे के लिए बहुत ही अच्छा पर्वत माना जा सकता है। आगे के साइन की बात करते हैं। अगला हमारा जो साइन है वो है सूर्य रेखा के ऊपर बनने वाला स्टार का साइन या फिश का साइन। अगर इस प्रकार का साइन सूर्य रेखा के ऊपर बनता है तो भी वो बहुत ही अच्छा इफेक्ट देता है एजुकेशन के लिहाज से। ऐसे व्यक्ति, ऐसे बच्चे जो हैं वो बहुत अच्छा कर सकते हैं एजुकेशन में। सबसे पहले इसमें ये देखने वाली बात है कि सूर्य रेखा जो है वो कहीं से भी कटी फटी ना हो, अच्छी सूर्य रेखा हो और उसके साथ उसके ऊपर कोई अच्छा साइन बनता हो तो इसके इफेक्ट जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और ऐसे बच्चे एजुकेशन में बहुत ही अच्छा कर जाते हैं। अगले हमारे जो दो प्लैनेट हैं, जो दो माउंट माने जाते हैं, वो है बृहस्पति का माउंट और दूसरा है मरकरी का माउंट यानी कि बुध का पर्वत। ये दोनों ही पर्वत बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ज्ञान के लिए। ज्ञान के ये कारक ग्रह माने जाते हैं। अगर किसी का बृहस्पति बहुत अच्छा है या बुध बहुत अच्छा है तो ऐसे व्यक्ति ज्ञान में बहुत ही व्यवहारिक होते हैं, बहुत अच्छा उन्हें ज्ञान होता है। ऐसे व्यक्ति बहुत ही अच्छे से अपनी लाइफ में डिसीजन ले पाते हैं। उनके ये दोनों माउंट अगर अच्छे हैं तो उनको कभी भी एजुकेशन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं होती, ऐसा देखा जाता है। इसके साथ ही अगर इन दोनों माउंट्स के ऊपर कोई अच्छे साइन भी बनते हों तो और भी अच्छा हो जाता है। ऐसे बच्चे बहुत अच्छी एजुकेशन लेते हैं, एजुकेशन में वो हायर स्टडीज़ में जाते हैं। बुध के पर्वत को जो है वो कम्युनिकेशन के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है। अगर आपकी बुध रेखा साथ में बहुत अच्छी बनी हुई हो तो ऐसे व्यक्ति कम्युनिकेट बहुत अच्छे से कर पाते हैं। आजकल कम्युनिकेशन का ज़माना है, जो भी बच्चे इस प्रकार से बोलने में अच्छे होते हैं वो काफ़ी आगे निकल जाते हैं, ऐसा देख सकते हैं हम। आजकल का जो युग है, अगर बच्चे कम्युनिकेट अच्छे से कर पाएंगे तो उनको आगे जो है वो जॉब लेने में कभी कोई परेशानी नहीं होती। इसके साथ ये भी देखा जाता है कि अगर इनके ऊपर, इन माउंट्स के ऊपर कोई बैड मार्किंग्स आ जाएं, कोई क्रॉस आ जाए या कोई ग्रिल आ जाए या कोई ऐसा सिंबल आ जाए जो नेगेटिव माना जाता है, तो इस प्रकार के जो स्टूडेंट्स हैं, जो बच्चे हैं, वो बहुत ज़्यादा हायर एजुकेशन नहीं ले पाते। ऐसे बच्चे जो हैं वो एवरेज रहते हैं। ये हमने यहाँ पर बात की है चार माउंट्स की कि चार कौन से ऐसे माउंट्स हैं और कौन से ऐसे सिंबल्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट माने जाते हैं एजुकेशन के लिए। अब बात करते हैं education line की कि हमारे हाथ में ऐसी कौन सी लाइन है जिसे education line बोला जाता है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ कि शनि की उंगली और सूर्य की उंगली के बीच में यहाँ पर जैसे मैंने ड्रॉ किया है, इस प्रकार से एक छोटी रेखा अगर आपके हाथ पर निकलती है तो इसे education line बोला जाता है। परंतु इसका अर्थ यहाँ पर ये नहीं है कि जिन बच्चों के हाथ में ये लाइन होती है वो बच्चे हायर एजुकेशन को लेंगे, हायर एजुकेशन में जाएंगे, ऐसा नहीं है। ये जो लाइन है, ये यहाँ पर छोटी सी लाइन जो आपको दिखाई दे रही है, ये व्यवहारिक ज्ञान की लाइन मानी जाती है। ऐसे व्यक्ति जिनके हाथ में ये लाइन होती है वो बहुत ही नॉलेजेबल होते हैं, बहुत ही वाइज माने जाते हैं, इनके पास नॉलेज बहुत ज़्यादा होती है। परंतु ये ज़रूरी नहीं है कि इन, इन्होंने कोई हायर एजुकेशन ली हो या कोई हायर स्टडीज़ की हो। इस लाइन का अर्थ है कि ऐसे व्यक्ति बहुत ही व्यवहारिक ज्ञान रखते हैं, लोग इनसे आकर कोई ना कोई सलाह मशवरा ज़रूर करते हैं। ऐसे व्यक्ति जिस भी फील्ड में होंगे उस फील्ड में आसपास के जो लोग हैं वो उनसे सलाह लेकर काम करेंगे। ऐसे व्यक्तियों को बहुत समझदार माना जाता है और उनके पास जो है वो एक ख़जाना होता है जिसे ज्ञान का ख़जाना बोल सकते हैं, जिसे हम प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत ज़्यादा अच्छा मानते हैं। ऐसे व्यक्ति के पास प्रैक्टिकल नॉलेज बहुत ज़्यादा होती है, उसके पास सब चीज़ों का ज्ञान होता है, किसी एक चीज़ के लिए उसे अच्छा नहीं माना जाता, बल्कि हर चीज़ के लिए उससे पूछ कर काम किया जाता है। ये जो लाइन है ये कई बार बिल्कुल अनपढ़ व्यक्तियों के हाथों में भी देखी गई है, कई बार लेबरर्स के हाथों में भी देखी गई है, परंतु इसका अर्थ ये नहीं है कि ऐसे व्यक्ति जो हैं उनके हाथ में अगर education line है तो वो ज़रूर अच्छी एजुकेशन हासिल करेंगे। परंतु जैसे कि मैंने पहले कहा कि उनके पास व्यवहारिक ज्ञान बहुत अच्छा होता है, वो जिस किसी भी फील्ड में होते हैं, चाहे वो मजदूरी ही कर रहे हों तो वो मजदूरी में भी बहुत परफेक्ट होंगे, उनको बात बहुत अच्छे से समझ में आती होगी, लोग उनसे राय लेते होंगे। और इस लाइन के साथ अगर बाकी के सिंबल्स, बाकी की लाइंस, बाकी के माउंट्स जो मैंने पहले आपको यहाँ पर बताए हैं, अगर ऐसे माउंट्स हों और साथ में अच्छे सिंबल्स भी हों तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा इफ़ेक्ट देंगे और ऐसा बच्चा जो है वो ज़रूर एजुकेशन में बहुत अच्छा करके जाएगा। आप सभी सिंबल्स को देखें कि आपके बच्चे के हाथ में कोई ना कोई ऐसा सिंबल जो पॉजिटिव है, अगर वो बनता है तो आप उस पर मेहनत कर सकते हैं और आपका बच्चा जो है वो आपको ज़रूर किसी ना किसी तरह का अच्छा रिजल्ट देगा। ये ज़रूरी नहीं है कि बच्चा जो है वो आप जिस फील्ड की बात करते हैं उसी फील्ड में तरक्की करे, परंतु आने वाले समय में वो ज़रूर किसी ना किसी फील्ड में ज़रूर तरक्की करेगा, इस पर आपको कोई भी संदेह करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मैं आप लोगों से एक और बात कहना चाहूँगी कि जो भी palmistry को थोड़ा सा जानते हैं या एस्ट्रोलॉजी को थोड़ा सा जानते हैं, वो ये ज़रूर जानते होंगे कि देश, काल और पात्र का इसके इससे बहुत गहरा संबंध है और इसको हम छोड़ नहीं सकते। जब भी हम palmistry, एस्ट्रोलॉजी या इस तरह के फील्ड्स की बात करते हैं तो देश, काल और पात्र को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी होता है। इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो ज़रूर दूंगी कि देश, काल और पात्र क्या होता है और किस प्रकार से ये हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा असर करता है। अगर हमारे प्लैनेट्स कई बार बहुत अच्छे होते हैं, हमारे माउंट्स कई बार बहुत अच्छे होते हैं, परंतु वो जो रिज़ल्ट वो दे सकते हैं वो हमें नहीं मिलता, तो इसका कारण देश, काल, पात्र का होना भी होता है। तो आने वाली वीडियो में मैं इसके कॉन्सेप्ट को भी क्लियर करने की कोशिश करूँगी, इसलिए आप आने वाली वीडियोस को ज़रूर देखें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।